आज का वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि मेरे एक प्यारे से भाई ने रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें मोमो की रेसिपी चाहिए। तो मैं बहुत दिनों से डिले कर रही थी, लेकिन उनके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, तो मैंने सोचा कुछ डिफरेंट बनाया जाए। तो आज हमने बनाया बहुत ही ज़्यादा crunchy और juicy momos और स्पेशल momos की एक चटनी बनाई है जो कि बिल्कुल मार्केट स्टाइल होने वाली है। तो यहाँ पर एक बड़े बर्तन के अंदर पहले हम दो कप मैदा लेंगे, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच ऑयल डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप रेसिपी को एज it is follow करोगे तो आप एकदम परफेक्ट मोमो बना पाओगे। अब आपने क्या करना है, सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसका एक सख्त सा डो लगाना है, क्योंकि मोमो का जो डो होता है ना वो हार्ड होता है, सॉफ्ट डो आपने नहीं लगाना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बैचेस में डालते जाएंगे और इसका एक सख्त सा डो तैयार करेंगे। आटे को ढक कर रखेंगे और उसको रेस्ट करने देंगे दस से पंद्रह। अब ना फटाफट से इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर ना मैंने पैन में एक चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है और चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक डेढ़ मिनट के लिए इसको ना अच्छे से सौटे कर लेंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर ना पत्ता गोभी लिया मैंने एक कप के करीब और यहाँ पर गाजर ऐड कर दिए ग्रेट करके। सब्जियों को ना बारीक बारीक कट करें। यहाँ पर आधा शिमला मिर्च चॉप करके ऐड किया है, एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके ऐड कर दिया है। सब्जियों को ना आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब आपने ना दो से तीन मिनट तक इन्हें ऐसे चलाते हुए सौटे करना है ताकि इनमें से जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो ख़त्म हो जाए और जो ज़्यादा मॉइस्चर इसके अंदर ना रहे। तो यहाँ पर मैंने ना पचास ग्राम के करीब पनीर भी ऐड किया है, एक चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच ना चाट मसाला ऐड करेंगे। फिर यहाँ पर ना एक बार ना स्टफिंग को चेक कर लेंगे नमक मिर्च, अगर आपको कुछ भी कम लगता है तो आप ऐड कर सकते हैं। फिर यहाँ पर मैंने ना आधा चम्मच के करीब सोया सॉस और विनीगर ऐड किया है। अब सारी चीज़ों को बढ़िया से कर लेंगे मिक्स और एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। और ये जो हमारी स्टफिंग है ना एकदम जूसी सी रहेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहती है। स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब बिल्कुल बनाएंगे मार्केट स्टाइल momo chutney. चटनियों की काफ़ी सारी रेसिपीज़ ना यूट्यूब पर हैं, लेकिन ओरिजिनल momo chutney कैसे बनाई जाती है, ठेले वाले लोग कैसे बनाते हैं, वो रेसिपी आज आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर ना मैंने चार टमाटर लिए हैं, टमाटर का ऊपर वाला पोर्शन कट कर दिया। उसके बाद साबुत लाल मिर्च लिए हैं छः से सात, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और यहाँ पर ना धनिया की जो डंडी होती है ना उसको मैंने कट कर लिया, अच्छे से वॉश करने के बाद उसे भी ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को आपने अच्छे से बॉईल करना है और बॉईल आने के बाद भी ना आपने इनको तीन से चार मिनट तक पकाना है ताकि टमाटर एकदम से सॉफ्ट हो जाए। अब इनका पानी अलग कर देंगे और उन सारी चीज़ों को निकाल लेंगे और टमाटर की स्किन को अलग कर देंगे। जैसे ही ठंडी हो जाएंगे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करके इसको आपने पीस लेना है। यकीन जानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी सी मोमो की चटनी बनकर तैयार होती है ना। फटाफट से इसको पीस लेते हैं। अब पैन में डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, ज़्यादा नहीं ऐड करना, और इसमें हम चॉप किया हुआ गार्लिक और जिंजर ऐड करेंगे और इसको भी आपने कुछ सेकंड्स के लिए क्या करना है, सौटे करना है। मतलब एक मिनट लगेगा आपको उसको सौटे करने में। और उसके बाद फिर जो हमने प्योरी बनाई थी टमाटर और लहसुन और साबुत लाल मिर्च की, वो यहाँ पर ऐड कर देंगे।
अब अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। अगर आपको मोमो की चटनी एकदम थिक चाहिए जैसे कि मार्केट में मिलती है, तो यहाँ पर ना आधा चम्मच कॉर्नफ्लावर को मैंने थोड़े से पानी में घोल करके ऐड कर दिया है। इससे क्या हो जाएगा, चटनी जो है ना आपकी गाढ़ी हो जाएगी। इसको भी आपने एक से दो मिनट के लिए पकाना है ताकि कॉर्नफ्लावर का कच्चापन चटनी में बिल्कुल भी ना आए। और अच्छे से पकाने के बाद यहाँ पर एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे और यहाँ पर नमक भी ऐड करेंगे। चीनी से क्या होगा, इसका टेस्ट जो है ना बैलेंस हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी सी चटनी होती है। आधा चम्मच डार्क सोया सॉस, आधा चम्मच विनीगर ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप सोचते हो ना जो मार्केट में चटनी मिलती है वो एकदम रेड रेड सी होती है, तो उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर मैंने एक चम्मच ना चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है और एक से दो पिंच के करीब ना रेड फूड कलर ऐड किया है। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, वरना तो स्किप कर दें। अब ये देखिए इसका कलर कितना ज़्यादा चेंज हो चुका है। बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली चटनी जो होती है ना एकदम स्पाइसी सी रेड रेड सी, बिल्कुल वैसे ही बनकर तैयार हो चुकी है और थिक भी हो चुकी है। तो परफेक्ट सी मोमो चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। अब चलते हैं momos बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो momos में अलग-अलग शेप्स बनाई जाती हैं। मैं बहुत सिंपल तरीके से momos बनाती हूँ जितना झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे इस तरीके से, जैसे हम रोटी के लिए पेड़ा बनाते हैं ना, इस तरीके से दबा कर एकदम छोटे-छोटे से क्यूट क्यूट से पेड़े आपने बना लेने हैं। फिर क्या करेंगे, इन पर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर देंगे ताकि ये ड्राई ना हो। अब यहाँ पर आपने जितना पतला आप बेल सकते हैं इतना पतला आप बेल लीजिए। इस तरीके से मैंने छोटी-छोटी जैसे पूरी बनाते हैं ना, इस तरीके से मैंने इनको बेल कर तैयार कर लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से एकदम पतली सी हम शीट बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहें तो मोमो को स्टीम भी कर सकते हैं, लेकिन आज ना मैं आपको फ्राइड वाले momos बनाकर दिखा रही हूँ। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है, स्टफिंग रखेंगे। अब इस तरफ मैं किनारों पे ना सारी तरफ पानी लगा रही हूँ, क्योंकि मैं मोमो को एक अलग शेप देने वाली हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपने किनारे को उठाना है और इस पर चिपका देना है। इस तरीके से हल्का दबाते चले जाएंगे ताकि ये मोमो जो है ना जब हम फ्राई करें तो खुले बिल्कुल भी नहीं। अब यहाँ पर ना ग्लास की मदद से ना इसका एक चांद बना लेंगे, तो ये मून वाले momos बनकर तैयार होंगे। देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा मैदा है ना उसको हम वापस से डो में मिक्स कर लेंगे और ये आपका क्यूट सा आधा चांद बनकर तैयार है। स्टफिंग भी अच्छे से भर लेंगे। अब एक बोल के अंदर यहाँ पर दो से तीन चम्मच मैंने ना कॉर्नफ्लावर लिया है, उसमें पानी ऐड करेंगे और थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डालकर ना इसकी एक स्लरी तैयार करेंगे। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करके इसका एक लम्प फ्री सा हम घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपने ये momos बनाकर घर पर किसी को खिला दिया ना तो सब तो इसके दीवाने होने वाले हैं। यहाँ पर मैंने ना कॉर्नफ्लेक्स लिए, इसको ना हाथों से अच्छे से क्रश कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ना होना चाहिए आपका, ठीक है। इससे बहुत ही अच्छा क्रंचीपन आएगा और अंदर से जो स्टफिंग है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी रहेगी। तो ऊपर से एकदम कुरकुरे रहेंगे और अंदर से एकदम जूसी। तो एक बार हम क्या करेंगे, स्लरी में डिप करेंगे और दूसरी बार यहाँ पर हम कॉर्नफ्लावर में जो कॉर्नफ्लेक्स के जो हमने ये क्रश करके रखा था ना इसमें ऐड कर देंगे। अब अच्छे से ना इसको चूरे के साथ कोट कर लेंगे, ये देखिए, ताकि कोटिंग जो है ना हमारी बढ़िया सी हो जाए। फिर गर्मा गर्म तेल में आपने इनको फ्राई कर लेना। आप चाहें तो एयर फ्राई भी कर सकते हैं।
अच्छा कलर चेंज आने तक अलट पलट कर आपने ना इन चाँद वाले momos को क्या करना है, फ्राई कर लेना है। और ये देख सकते हैं आप, ये फूल भी रहा है अच्छे से, क्योंकि स्टफिंग जो है ना वो अच्छे से भरी हुई है, एकदम जूसी सी। तो यहाँ पर अच्छा कलर आने तक इनको हम सेक लेंगे और बस निकाल लेंगे। लुक और टेक्सचर आप देख ही सकते हैं, देखते ही एकदम मुंह में पानी आ जाएगा। तो ये momos की रेसिपी आप कब ट्राई करने वाले हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब।